Haryana में BJP जीत की हैट्रिक नहीं लगा पाएगी, उसका जीतना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। विधानसभा चुनाव से पहले ही ये साफ हो चुका है और Haryana में किसानों की BJP से नाराजगी को देखकर तो अब राजनीति के जानकार ये भी दावा कर रहे हैं। तमाम वीडियो सामने आए हैं जिसमें BJP उम्मीदवारों को विरोध का सामना झेलना पड़ा है और Anil Vij के खिलाफ तो किसानों ने मुर्दाबाद का नारा तक लगा दिया। तो अब जो वीडियो सामने आए हैं उसके बाद से सियासी गलियारों में चर्चा ने जोर पकड़ लिया है कि BJP की हालत राज्य में बहुत खराब है। तो आखिर क्यों फंस गई है BJP, राज्य में क्या है पार्टी की स्थिति, इसी पर हम अपनी स्पेशल रिपोर्ट में करेंगे चर्चा। नमस्कार, मैं हूं अंशिता। Anil Vij वोट मांगने पहुंचे थे, लेकिन हालत ये हो गई कि उन्हें उल्टे पांव लौटना पड़ा। उनका इतना जबरदस्त विरोध हुआ कि इस विरोध प्रदर्शन ने BJP आलाकमान तक को चिंता में डाल दिया है। तो वीडियो में देखा जा सकता है कि किसानों का गुस्सा किस कदर BJP के लिए मुसीबत बन सकता है। दरअसल अंबाला कैंट में भाजपा उम्मीदवार Anil Vij जलबेड़ा और शाहपुर गांव में चुनाव प्रचार करने पहुंचे थे। विज के इन दोनों गांवों में चुनावी कार्यक्रम रखे गए थे और इस, और इसकी भनक लगते ही किसान यूनियनों से जुड़े लोग वहां पहुंच गए और झंडे लहराते हुए नारेबाजी करने लगे। शाहपुर गांव में विरोध जताने वाले लोग भारतीय किसान यूनियन यानी भगत सिंह गुट से जुड़े हुए थे। हंगामे के दौरान विज समर्थकों ने भी Anil Vij जिंदाबाद के नारे लगाने शुरू कर दिए। दोनों पक्षों के आमने सामने हो जाने और नारेबाजी से माहौल गर्मा गया। प्रदर्शनकारियों ने तो सीधे Anil Vij से सवाल भी पूछ लिए। किसान आंदोलन में जेल में रहकर आए नवदीप सिंह जलबेड़ा व शाहपुर के गुरप्रीत ने कहा कि उन्हें जेल में रखा गया, उनका क्या कसूर था। दोनों किसान बोले कि उनको 307 धारा के तहत पर्चे कर पीटा गया, जबकि वो किसानों के लिए आंदोलन में शामिल हुए थे।
ये क्या है भी साहब, बताइए जरा हमारे को।
बताओ
बताना जी।
मारे चड्डे पाड़े गए, मानू जेड़ा में रखा गया, क्यों भाई?
क्या गुना था हमारा?
क्या गुनाह था हमारा? हमने अपने हक सच की लड़ाई लड़ी है।
नहीं, 307 का पर्चा करा,
307 का पर्चा करा जेड़ा में
मारा मारे भाई।
हमारे को जिंदाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद।
मजदूर एकता BJP सरकार BJP सरकार
Anil Vij मुर्दाबाद। Anil Vij मुर्दाबाद। BJP सरकार मुर्दाबाद। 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 पंजाब मुर्दाबाद। मुर्दाबाद।
मुर्दाबाद।
नील विज नील विज।
मुर्दाबाद। मुर्दाबाद।
तो हंगामा इतना बढ़ गया कि Anil Vij को प्रोग्राम बीच में ही छोड़कर शाहपुर गांव से रवाना होना पड़ गया। अब Anil Vij के जबरदस्त विरोध के ये दोनों वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से तैर रहे हैं। चर्चाओं ने जोर पकड़ लिया है। कहा तो ये भी जा रहा है कि Anil Vij के खिलाफ जितनी नाराजगी जनता में है, उससे कई ज्यादा पार्टी के अंदर भी है। यहां तक कि आलाकमान भी Anil Vij से अब नाराज है और उसकी सबसे बड़ी वजह उनका बयान है जो हाल ही में आया है। दरअसल Anil Vij ने सीएम पद पर दावा ठोक दिया, जिसने तहलका मचा दिया और Haryana BJP में मची उथल-पुथल को जगजाहिर कर दिया।
मैं Haryana में भारतीय जनता पार्टी का सबसे वरिष्ठ विधायक हूं। मैं छह बार चुनाव लड़ चुका हूं, जीत चुका हूं और सातवीं बार मैं चुनाव लड़ रहा हूं। मैंने आज तक अपनी पार्टी से कभी कुछ नहीं मांगा है, परंतु इस बार सारे Haryana प्रदेश की जनता के कहने पर मुझे बहुत लोग आकर मिल रहे हैं और अंबाला छावनी की जनता के कहने पर इस बार मैं अपनी वरिष्ठता के दम पर मैं मुख्यमंत्री पद का दावा करूंगा। बनाना या ना बनाना ये हाई कमांड का काम है, लेकिन अगर मुझे बनाते हैं मैं Haryana की तकदीर बदल दूंगा, मैं Haryana की तस्वीर बदल दूंगा।
अब Anil Vij कह रहे हैं कि लोग चाहते हैं कि वो मुख्यमंत्री बने, जबकि जो वीडियो सामने आए हैं उससे ये साफ है कि उनके खिलाफ लोगों में जबरदस्त नाराजगी है, जिसे देखकर उनके जीतने की उम्मीद भी नजर नहीं आ रही है। सीएम बनना तो बहुत दूर की बात है। यहां तक कि दावा ये है कि अब तो Anil Vij के खिलाफ पार्टी के अंदर भी माहौल बनने लगा है। पार्टी के अंदर उनका विरोध था, ये बात आलाकमान पहले से ही जानता था और यही वजह थी कि विज को लगातार किनारे लगाने की कोशिश आलाकमान की तरफ से भी की गई थी। यहां तक कि उन्हें Nayab Singh Saini की कैबिनेट में भी जगह नहीं दी गई थी। उस वक्त Anil Vij नाराज भी हुए थे, लेकिन उन्हें मनाया भी नहीं गया। बाद में उन्होंने खुद ही अपना गुस्सा थूक दिया, लेकिन अब जब उन्हें टिकट मिला तो उन्होंने सीएम पद पर ही दावा ठोक दिया है, जिससे खट्टर गुट और सैनी गुट भी अब उनसे नाराज हो गया है। ऐसे में दावा किया जा रहा है कि अब तो BJP के लोग ही नहीं चाहते कि Anil Vij चुनाव जीते।
अब तो BJP नेता ही उन्हें हराने में लग गए हैं। इस सब के अलावा पार्टी में पहले ही खेमेबाजी चल रही है, यानी BJP अंदर खाने मची खींचतान से तो जूझ ही रही है और ऐसे में जनता और खासकर किसान BJP उम्मीदवारों का जबरदस्त विरोध कर रहे हैं। तो जींद जिले के नरवाना विधानसभा क्षेत्र में BJP प्रत्याशी और पूर्व मंत्री कृष्ण वेदी और ग्रामीणों में तीखी बहस हो गई। वो बिखेवाला गांव में चुनाव प्रचार करने पहुंचे थे। इस दौरान उनको ग्रामीणों के विरोध का जबरदस्त सामना करना पड़ा और इसकी वजह भी किसान आंदोलन के दौरान BJP का रवैया बताया गया, जिससे लोग खासा नाराज हैं। कृष्ण वेदी चुनाव प्रचार के लिए गांव भिखवेला की चौपाल में पहुंचे थे। वहां लोगों ने कृष्ण वेदी से कहा कि उन्होंने मंत्री रहते हुए कभी उनके गांव की समस्याओं को निपटाने में दिलचस्पी नहीं दिखाई, इसलिए अब जब विधानसभा चुनाव है तो गांव के लोग भी कृष्ण वेदी की कोई बात नहीं सुनेंगे। इस दौरान ग्रामीणों और कृष्ण वेदी के बीच खूब सवाल जवाब भी हुए। ग्रामीणों ने तो यहां तक कह दिया कि जिस प्रकार का अपमान भारतीय जनता पार्टी और उसके मंत्रियों ने किसानों मजदूरों का किया, ठीक उसी तरह अब वो विधानसभा चुनाव में भाजपा के साथ करने वाले हैं। इस दौरान कृष्ण वेदी लोगों को समझाते हुए भी नजर आए, लेकिन लोग उनकी बात सुनने के लिए राजी ही नहीं। सिर्फ यही नहीं, हिसार जिले की उकलाना विधानसभा सीट से भाजपा उम्मीदवार अनूप धानक को भी जबरदस्त विरोध का सामना करना पड़ा। धानक प्रभुवाला और कंडूल गांव में पहुंचे तो यहां ग्रामीणों ने नारेबाजी शुरू कर दी। प्रभुवाला में ग्रामीणों ने कहा कि आप पिछले 10 सालों से हलके के विधायक रहे, एक बार भी उनका हालचाल लेने नहीं आए। जब मंत्री बने हुए थे तो हमारे से बदबू आती थी, अगर खुशी में मिठाई देने जाते तो वो भी खाने के बजाय दीवार पर रख देते थे। आज ग्रामीणों की याद कैसे आ गई? कंडूल गांव में ग्रामीणों ने यहां तक कहा कि 10 वर्षों में उनके गांव में करीब 50 लोगों की जान जा चुकी है, किसी के यहां शोक जताने तक आप नहीं आए।
किसानों ने BJP के खिलाफ वोट दिए, जेजेपी थी जेजेपी थी वोट दिए कि BJP खिलाफ है, और जेजेपी ने BJP ने गठबंधन की सरकार बना ली। किस गलत धोखा, किसानों का धोखा को नहीं हो? जवाब दो इस बात का, धोखा कि नहीं हो?
एक मिनट भाई साहब,
किसका हक में दिए? आप उनका किसका हक में दिए?
थोड़े थोड़े भाई साहब, थोड़े से
वहीं हांसी के गांव घिराए में किसानों ने विनोद भयाना के कार्यक्रम में हंगामा करते हुए पूछा कि किसान आंदोलन में आपकी सरकार ने शुभकरण को गोली क्यों मरवाई?
हांसी में डीपी वत्स और ब्रजेंद्र सिंह ने किसान आंदोलन के विरोध में ट्रैक्टर मार्च निकाला था। आपकी सरकार किसान विरोधी है, जो कृषि यंत्रों पर 28 प्रतिशत जीएसटी लगाया गया है। हांसी से भाजपा उम्मीदवार बोले, इस बात का विरोध करना है तो वोट मत देना, मगर बहसबाजी मत करो। यानी साफ है कि BJP Haryana में बहुत बुरी तरह फंसी हुई है। इस सबके अलावा इन सबके अलावा BJP नेता कुलदीप बिश्नोई भी जब जनता से मिलने पहुंचे, उनके बीच जाकर जो है अपने बेटे के लिए चुनाव प्रचार करने पहुंचे, तो उनको भी विरोध का सामना करना पड़ा। और जो वीडियोज आ रहे हैं उसमें देखा जा सकता है कि कुलदीप बिश्नोई को जो है गांव वालों ने खदेड़ दिया। तो यहाँ पर खासकर जो किसान हैं वो पार्टी से बहुत नाराज हैं, जिससे BJP परेशान दिखाई दे रही है। और किसानों की ये नाराजगी देखकर तो ऐसा लग रहा है कि जैसे वो विधानसभा चुनाव के इंतजार में ही बैठे हुए थे कि जब चुनाव आएंगे तब वो BJP से हिसाब चुकाएंगे। यानी BJP ने जो खट्टर को हटाकर किसानों को अपने पक्ष में लाने की जो कोशिश की थी, जो दाव BJP ने चला था, वो अब फेल होता नजर आ रहा है। तो इस रिपोर्ट को लेकर आपका क्या कहना है, हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए dblive. नमस्कार।